सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप फ्री फायर गेम खेलते हैं और आपने उसको डाउनलोड करके रखा अपने मोबाइल के अंदर और आपको जो है खेलते वक्त कुछ इस तरह से एरर देखने को मिलता है। जब आप अपनी free fire max को ओपन करते हैं, फ्री फायर गेम को ओपन करते हैं, तो आपको आता है एरर download failed retry. अगर आपको ये download failed retry का एरर आ रहा है, आप ओके करते हैं, कोई इसका सोल्यूशन आपको प्रॉपर नहीं मिल पा रहा है, एज it is आपकी प्रॉब्लम बनी हुई है, तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ तीन से चार सोल्यूशन। अगर आप उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए हमें क्या करना है। सबसे पहला काम आपको जो है अपने प्ले स्टोर पर आना है, सॉरी प्ले स्टोर पर नहीं, आपको जो है सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर आइए। अब यहाँ पर आपको सर्च बार देखने को मिल रहा है, सर्च बार में आप अपनी गेम को सर्च कर लीजिए। यहाँ पे फ्री फायर है, इसको सर्च करिए। फ्री फायर को यहाँ से ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको देखने को मिल रहा है क्लियर डेटा। क्लियर डेटा पर क्लिक करिए और इसका क्लियर कैच कर दीजिए। डायरेक्ट क्लियर कैच करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आप जो है फिर सेटिंग में आइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको same as it is apps में आना है, मैनेज ऐप्स में आना है और यहाँ पर अपनी फ्री फायर गेम को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर फ्री फायर आ चुकी है, ओपन करिएगा यहाँ से इसको और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपको दोनों ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, वाईफाई और मोबाइल डाटा। यहाँ पर आपके ये बंद होंगे, इनको यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा और अनेबल कर लीजिएगा और ओके कर दीजिएगा। ये काम आपको कर लेना होगा। Then उसके बाद यहाँ से आपको डायरेक्टली बैक आ जाना है। अब देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है फिर आपको सेटिंग में आना है अपने मोबाइल की और यहाँ पर आपको ऊपर सर्च बार देखने को मिल रहा है अपने मोबाइल में, यहाँ पर आपको लिखना है डीएनएस। यहाँ पर जैसे ही आप डीएनएस लिखेंगे आपके सामने ये सेटिंग निकल कर आएगी प्राइवेट डीएनएस। आपको प्राइवेट डीएनएस पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर ऑफ ऑटो और private DNS provider host name यहाँ पर लिखा हुआ है, तो यहाँ पर private DNS provider host name है, तो इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे अपना डीएनएस जो है प्राइवेट वो डालना होगा, होस्ट नेम जो है डालना होगा। आपको क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। स्मॉल लेटर में आपको लिखना है DNS dot Google dot com, यहाँ पर ये लिखना होगा आपको और सेव पर क्लिक कर देना है। देख सकते हैं मैंने सेव कर दिया है। सिर्फ ये डीएनएस होस्ट नेम आपको सिलेक्ट करना होगा, आपको छोटे अक्षरों में ही यहाँ पर इसको टाइप करना होगा। ये करने के बाद आप डायरेक्टली आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। अगर आप रिस्टार्ट नहीं करना चाहते तो अपने मोबाइल को एक बार जो है पावर ऑन ऑफ कर लीजिएगा। जैसे आप अपने मोबाइल को पावर ऑन ऑफ करेंगे, जब आपका मोबाइल ऑन होगा आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम जो है हंड्रेड वन परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सब करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम एज it is बनी रहती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you.